अम्बाला सेंट्रल जेल में दो दिन पहले महिला बंदी को लगी गोली मामले की जाच करने आज ग्रह मंत्री अनेल विज खुद जेल पहुँच गए जहां विज ने अधिकारियों को सीन रेक्रेट करवाने के आदेश दिये विज ने कहां मामले की कंभीरता से जाच की जा रही है उसको इन्वेस्टिगेट किया जा रहा है कि वह कहां से लगी गोली गोली कहां से आई तो उसके लिए अब हमारी बलेस्टिक एक्सपर्ट टेम भी आई हुई है और मैंने इनको काय कि सीन रेक्रेट करके देखो कि किस दिशा से गोली आई उसी महिला को यहां अगर वो ठीक हो अई हो हस्पाल में तो लाकर देखा जाए कि गोली किस डिरेक्शन से आई और उस डिरेक्शन से कैसे आ सकती है ये देखना चाहिए दूसरा सारी जियल की मैंने सर्च करने के लिए क्योंकि बड़ा संगीन मामला है कि पता है नहीं लग रहा कि गुली कहा लगी और आप्टर गुली तो आई है और वो सारा ढूंड़ना इस पी साफ भी हमारे पूरी तरह से लगे हुए टेम भी बना रखी है और इसको ये चैलन्ज केस है पर इसको हमारी पुलिस होल करेगी है अभी नहीं अभी नहीं अभी टेम लगेगा से तो शारे चीजे मेंने खुद देखी है कि कहां वो जिसको लगी ए वहां पर गफ्राइज के मार सकता है क्या हो सकता है जो भी है हम इसको बड़ी गंबिरता से ले रहे हैं और मेरी पुलिसिस इसको और गोली जो है वो मिशा सीधी आती है वो पैराबोलिक नहीं आती है देखो अभी यह जो मैटर है इसमें फॉरंसी की टीम भी आई है और प्रॉप पर सर्चिंग तो हमने करवाई दी है और आज माननिय होमनिस्टर साब इतने भी आदेश दी है पूरी जेल की तलासी भी हम क जो एक्सपर्ट आई हुए हैं उसके बाद एक्सपर्ट ही डिसाइड करेंगे किस रेंज से कितनी दूरी से वह आई थी और किस वेपन्स की थी वह बुलट उसके बाद ही डिसिजन लेशिट के बारे में अभी कुछ कहना जल्दबाजी है क्योंकि सारी चीज़ें अभी कल महिलाएं वाँ दूप में बैठी दी उनसे सबसे पुछताच करी पुछा उनसे और पर्सनली उन्होंने देखा है कहां बैठे थी कहां कडित सब कुछ देखा उन्हें सारी चीज़ें कर लिए हैं सीसी टीवी कैमरा की सारी फूटेज साहब स्पेशल साइबर की टीम लगी हुई हैं और सारा देख रहे हैं पुरी तख जाएंगे पूरी जांच कर रहे हैं और मारी होमनिस्ट साब ने भी आदेश दिये हैं कि इसकी प्रोप पर जांच होनी मैं चीए गैनता से जांच होनी मैं चीए और जो रियल्यटी है वह बहुरे आना और हम भी यही चाते है इसकी सचाही सामने आए और जो भी है ये चीज बड़ी सेंस्टीव चीज है ये और ये बिलकुल जरूरी है इस होटाउट होना चीज है